कुछ भी नहीं है अपना, हमारी कथा, कहानी सिर्फ क्यूदंतियों में है, अगर हम चाहे तो यहाँ पे कुछ कर सकते हैं, लेकिन हजारों सालों से चलते आ रहे हैं उस पाटाओं में, बंबलाई दाई का अगर उल्लेक आ रहा है, तो कुछ ना कुछ हमारी इतियास में है। मामा में जैसे वाती में, जैसे वाती में रूप मामा में जैसे वाती में, जैसे वाती में रूप येड़ों नूप पन्ना सकडा ने जाने कोया जाती कानी में रो मामा अभी मने की में रो कोया जाती कानी में रो मामा अभी मने की में रो मामा निये जैसे वाकी में जैसे वाकी में रो जै जन्गो जै लियो इंदी में पेंडा बिल्सा नभी में रो जै जन्गो जै लियो इंदी में जैंडा बिल्सा नभी में रो ये तो किम्रानी दुर्गावती ने कान्ती सुर्य बाबु रवशण मक्ले ने समाधूने उन्दी किम्रो समाधूने बुने वोम्रो समाधूने मुने किम्रो समाधूने उन्दी किम्रो जैसे हो दोस्तों में राहूल कन्ना के आज डेट है 19 अगस्त को हम सबेरे निकले थे यहां से रांजनाद गाओ के लिए दोस्तों वहाँ पर एक प्रोग्राम था हमारे गोण महासभा के हमारे मार्गदर्शक संतोजी नैताम जी को याद किया जा रहा था वो एक प्रोग्राम था और गोणी अगोण महासभा के होते हुए वहाँ पर जैसे गोद लेना जैसे एक बच्चे को हम गोद लेते तो गोणी कल्चर में कैसे गोद लिया जाता तो मुझे ये पता चला कि हमारे गोद लेना या तलाक करना इसमें कोट का कोई involvement नहीं होता ये सामाजिक दाइत्व है और इसमें समाज भाग लेता है आज जो गोद याने दत्तक लेने का एक बच्ची दत्तक ली एक मैडम ने वो उनके ही कूर की थी उनके सरनेम की थी तो को का नाम है डूंगरगड आपने डूंगरगड सुनते ही कहा होगा कि मैंने चार-पाच वीडियो अल्रडी बना रखे डूंगरगड पर और आपका अच्छा रिस्पांस आया उस वीडियो पर रिस्पांस आने के लिए मैं वीडियो नहीं बनाता तो मैं हमेश्चा कंगाली सहाब ने अपना इतियां स्कोचने की कोशिश की कंगाली सहाब की किताबों में उनके उन्हें जब पाटा मिले उन पाटाओं के जरीयो उन्होंने जो कहानी बताई वो कहानी सच है भिमाल पेन खैरोदाई बंबलाई तिलकाई ये थी जिसे हम दाई बंबलाई केत आज उसे पूरी दुनिया बंबलेश्वरी माता कि थी लेकिन गुंडियन समाज पहले से मानता आया कि दाई बंबलाई का जो कर्तब है वो वीके गुत्र की थी और वीके गुत्र में उसने समाज के लिए बहुत अच्छे-च्छे काम किये बिमाल पेन बंबलाई और आया है तो हम चड़के आये और अभी देख लिए दाई को कहना आए की चाहूंगा कि दुनिया कुछ भी कहा हमारे कि उदंतियों में हमारे पाटाओं में हमारे कथाओं में अगर जिक्राता है बंबलाई दाई का हमने तो कुछ लिखके नहीं रखा फिर भी हमारी कथाओं में कहानियों में हमारे पाटाओं में स्पेशली पाटाओं में जो हजारों सालों से चलते आ रहे उस पाटाओं में बंबलाई दाई का अगर उल्लेक आ रहा है तो कुछ ना कुछ हमारे इतियास में है हमें सिर्फ इसको उजागर करना है आगे लाना है लोगों को बताना ह तो दोस्तो इस वीडियो को ज़्यादा बढ़ा नहीं करूंगा मैं दो तीन वीडियो आल्रेडी इस टॉपिक पर बना चुका हूँ तो मैं यही देखना चाहता है ता कि क्या बदला है तो कुछ भी नहीं है अपना हमारी कथा कहानी सिर्फ क्योधनतियों में है अगर हम चाहे तो यहां पर कुछ कर सकते है लेकिन इसके लिए संगटी दोना जरूरी है क्योंकि सुना जाता है ऐसे सुनने में आया कि हमारी उईके गोतरी के आदमी के हाथ से दिया जलाये जाता है किसी नवरात्री का हूँ या किसी और का तो ये सच है जूट है मैं इसके तहह तक तो अभी तक नहीं गया लेकिन कहना यहीं चाँगा जोゴ इतिहां से उसको अपना न सिखो और जो अपना बनके बखर गया है दुसरों के नामों से उसे बदला ना मिसिखो क्योंकि अभी यही काल बचा यही पर कतम कर रहा हूँ जो कुछ मैंने शूट किया है जो इस ब्लॉग में डाल रहा हूँ आप जरूर देखिए और पसंद आये तो लाइक करिए और अपने दाई को अपने इतिहास को अपने पेन पूर्खा को मिलने जरूर यहां आईए और आते समय जैसे हम अपना गोंगो पूजा सेवा गोंगो करते हैं उसी तरह से करिए महुआ के फूल है तो वो लेके आईए अपने शद्दा भाव से चावल और हल्दी लेके आईए और यहां पर चड़ाईए क्यूकि हमारे पेन पूर्खा को क्या लगता है यहां में पता ह तो मेरे खाल से वक्त बहुत हो गया हमें यहां से नाकपूर निकलना है हो सकता है हमें बारा एक रात के दो बच्जा है तो यही आप से विदागर लेता हूं मिलता हूँ अगले वीडियो अगले टॉपिक के साथ तब तक के लिए जैसे वाजय जोहार जै आदिवसी जै ग कर दो